इसकार में डिपाली अब सभी का स्वागत डिपाली ऐस्ट्रो में करती हूं और देखते हैं आज का दीन अनिकी 20 अगस्त 2022 कैसा जाने वाला है तो चलिए शुर्बात करते हैं मेरे शाषी वालों के साथ मे Bruiser мои शासीबालों आज के दिन के में बात करूँ तो आज का दिन आपको विस्तार के साथ सारी चीज़ें सारी जो आगर किसी प्रोजेक्ट को काम करने में लगे हुए है तो विस्तार के साथ डीटेलिंग में आपको टाइम देने की जरूरत है अगर आप कारशेतर में भी को समझने की कोशिश करें उसके बाद ही किसी एक ठोस निड़ने पर पहुंचें ये परिस्तिती आपको कहीं न कहीं मुश्किल में डाल सकती है कारेशेत्र में अगर आपने छोटी मोटी चीज़र को इगनॉर किया या किसी महत्वपूर्ण लीगल डॉकिमेंट को आज के दिन स सोच रहे हैं तो उसके लिए जो फिनांसिस की जरूरत थी उसके रास्ते खुलते हुए आज के दिन नजर आएंगे परिवार एक स्थिर्ता बनी रहेगी स्वास्त में ये जाफा होता हुआ देखेंगे परिवार के लोग आपका सिपोर्ट भी करेंगे और आप भी परिव कारे शेत्र में कॉमिनिकेशन को इंटाक्ट, क्लियर या क्रिस्टिल क्लियर रखने की जरूरत है। नौकरी चेंज करने की आप सोच रहे हैं या निजी वैपार में विस्तार की अवस्था अगर आपके जीवन में आ रहे हैं तो ये सारी चीज़े अनुकुलता लेकर आ जाएंगी लेकिन राइट टाइम पे राइट स्ट्राटिजी को आज के दिन आपको लागू करने की कराशी वालों आज के दिन के मैं बात करूं तो आज का दिन पॉजिटिविटी को इंब्रेस करिए चोड़ी चोड़ी बातों बे तनाव रहित रहिए साथी साथ खान पान पे नियंतरन रखकर कोई मैज़पूर्ण दिशा निर्देश की तरफ आप बढ़ सकते हैं साथी स विदेश में गमन या विदेश में रहने के एक शुक हैं सेटल्मेंट के तरफ एक शुक हैं और अगर डॉक्यमेंटीशन आपका डिले हो रहा था तो अब वो परिस्तितियां आपके लिए अनुकूल होती हुई नजर आएंगी बात करते हैं सिंगराशी बालों के लिए सिंगराशी बालों आपके लिए परिस्तितियां नुकूल हैं मन आपका शांत है साथी साथ नई प्रॉपर्टी में निवेश कर पाएंगे आप अपने लिए सिचुएशन को और ज़दा अच्छी कर पाएंगे बहतरीन तरीके से चीजों को सोच के समझ के चलने की जरूरत है लंबे समय से चल रहा कोई आपका आंतरिक तनाव जो आपका अपने आप से चल रहा था उस परिस्तिति को आप अपने लिए बैलन्स कर पाएंगे साथी साथ निवेश करने से पहले सारे आयाम को सोच लें समझ लें परिस्तितियों को पॉज़िव करने तभी आगे बढ करते हैं कने राशी वालों के लिए परिस्तिती अनुकूल है कने राशी वालों तनाव की स्थिती से अगर आप गुजर रहे थे तो अब वो परिस्तिती बैलन्स आउट हो चुकी है मन आपका शांत है मिचारदाराएं प्रबल हैं लंबे समय से चल रहा कोई विवाद भी हो गया है खास तोर पर अगर वो conflicting situation या सिनारियो professionally linked है तो अगर आपको किसी व्यक्ति विशेश से चोटी मोटी चीज को लेकर विवाद हो गया था जिसको लेकर आप बहुत ज़्यादा अपसेट चल रहे थे अब वो परिस्तिती आपकी साजा होती भी नजर आती है साथी स बात बैलंसिंग आट में रहेंगे कारेशेतर में नौकरी चेंज करने के जो लोग इक शुक है उनके पास परिस्तितियां आ सकती है मन उनका strongest प्रडिस्टियल पर रहेगा आप अपने लिए नई स्ट्राटेजी बना भी पाएंगे और कुछ नकुछ प्रोफेशनली अपन के लिए अनुकूल रहेंगी कुछ खास उतार चड़ाव आज के दिन देखने को नहीं मिलेगा जैसे चल रही है सिचुवेशन वैसे ही चलेंगी लेकिन आज के दिन आप अपने अपने और अपने परिवार के लिए कुछ न कुछ एक ऐसा महत्वपूर्ण दृष्टिकॉ कुल मिला के आज का दिन आपके और आपके परिवार के बीच में सानित बैलन्स बनाने का है आपके और आपके परिवार के बीच में हेल्दी रिलेशन्शिप बनाने का है कोई ठोट निरने लेकर आप अपने और अपने परिवार के बीच में पॉजिटिविटी को और इंक सब्सक्राइब कर सकते हैं साथी साथ अगर आपको लगता है कि आपके स्वास्त में थोड़ी सी दिक्कत हो रही है और खान पान आपका कुछ मिसा उठो रहा था चीज है तो अब बैलंसिंग बन जाएगी इसके अच्छे से हो जाएगी अपने खान पान पे भी अपने अंतर रख सकते हैं महतरपूर यह है कि अप समय आ गया कि आप अपने उपर अच्छे तरीके से काम करें परिस्तितियों को अनुकूल बनाने के लिए कोई महतरपूर या ठोस निरने अपने और अपने परिवार के साथ मिलकर आप ले सकते हैं बात करते हैं धनुराशी वालों के कारशेतर में विस्तार धनुराशी वालों हो सकता है बड़ी ही गतिशील तरीके से परिस्तितियां आपके फेवर में आएंगी प्रॉपर्टी में निवेश कर सकते हैं वहान खरीदने के जो लोग एक्षुक थे और काफी समय से प्लान कर रहे थे और उसमें कोई बाधा आ हैं या अपने लिए कुछ नई चीज खरीदने के बात करें जो काफी हेवी अमाउंट है वहाँ पर आपकी परिस्तिती अनुकूल होती हुए नजर आएगी परिवार की तरफ से आपको सपोर्ट बना रहेगा मेंटल सपोर्ट मिलता रहेगा कारशेतर में इजाफा है आप के कद का आपकी सामाजिक साख का प्रतिष्टा का पराक्रम में भी आज के दिन वृद्धी होते हुए देखेंगे बात करते हैं मकर राशी वालों के लिए परिस्तिती अनुकूल रहेंगे मकर राशी वालों भाई बहन से चोटी मुटी चीज को लेकर आपका थोड़ा सा बाद हो सकता है लेकिन डे एंड बे आते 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 वो परिस्तिती अगदम अनुकूल हो जाए नहीं तो इसलिए चोटी सी चीज को दिल से लगाने की जरूरत नहीं है कारे शेतर में जिस पॉजिटिविटी के साथ आप चल रहे हैं वैसे ही चलते चलिए अपने आपको औ पर पूर्ण स्टेप लें जिससे की आपको कम से कम खामिया जगा भुक्तान करना पड़े साथी साथ आज के दिन स्वास समंधी चिंताइं भी दूर होती हुए नजर आएंगी बात करते हैं कुमराशी वालों के लिए परिस्तिती अनुकूल है समानिता रहेंगी कुछ खा आपको पॉजिटिव बुनाना चाहिए और आगे बढ़ते चलिए साथी साथ आपके पास निवेश करने से संबंदित या बिजनस ऑपिचिनिटीज आ सकती है कोई आपका जानकार या व्यक्ति विशेश या कोई आपका मित्र आपको कोई ना कोई सिच्वेशन या कोई सल अगर आप चाहते हैं अपने लिए और स्थिर्ता बनी रहे आपके लिए और परिस्तिति अनुकूल रहे तो मन को शांत रखने के लिए आज के दिन आपको अध्यात्म का साहरा लेना चाहिए आपको योगा या कुछ अध्यात्म से संबंदित मेडिटेशन या ध्यान में अपने आपको लेकर जाना चाहिए जिससे की आपका मन शांत हो क्योंकि कारेशेत्र में जितना आप एफर्ट्स कर सकते थे आपने कर लिया है अब आपको उस चीज़ का रिजल्ट का वेट करना चाहिए जो परिस्तितियां आपके लिए और अनुकूल करके जाएगा साथी साथ लंबे समय से चल रहा है आपका पारिवारिक तनाओं या परसनल रिलेशन्शिप में अगर कोई टर्मोल या टेंशन चल रही थी वो परिस्तिति अब आपके फेवर में आती हुई नजर आएगी कहने का मतलब यह है कि कम्यूनिकेशन का एक रूम या एक उपरिटिनिटी या एक अवसर अब आपके सामने आएगा जहां पर आप मिस कम्यूनिकेशन हुई या मिस अंडिस्टैंडिंग हुई बातों को क्लियर आउट कर सकते हैं इसके साथ मुझे आगया दीजे मैं कल फिर आजर हूंगे नमस्कार